आज इस वीडियो के अंदर हम आपको एक ऐसा कमाल का सेटिंग बताने वाले हैं। वैसे हमारे छोटे और बड़े भाइयों को इस सेटिंग के बारे में पता होता है, लेकिन किसी किसी को नहीं पता है जो अभी अभी व्हाट्सअप चलाना स्टार्ट कर चुके हैं या उनके मन में यह प्रश्न आता है कि आखिरकार अपने व्हाट्सएप पर भेजे गए मैसेज को डिलीट कैसे करें अपनी तरफ से और जिसको आपने भेजा है उसकी तरफ से, तो आप एक कैसे डिलीट करेंगे। यहाँ पर आपको मात्र एक सेटिंग का काम है। जैसे आप एक सेटिंग कर देंगे, जब भी आप अपने व्हाट्सएप पर मैसेज को सेंड करेंगे और अगर आप उसे डिलीट करेंगे तो आपका मैसेज दोनों तरफ से डिलीट हो जाएगा। लेकिन अगर आप चाहते हैं कि वो मैसेज सिर्फ हमारी तरफ से डिलीट हो जाए और जिसे मैंने सेंड किया है उसकी तरफ से डिलीट ना हो, तो वो भी आप कर पाएंगे। वैसे ये बहुत ही आसान है, लेकिन जिनको नहीं पता है वो लोग इस वीडियो को थोड़ा ध्यान से देखिए। दो से तीन मिनट का वीडियो बनेगा, लेकिन आपको पता चल जाएगा। सबसे पहले आप व्हाट्सएप को ओपन करिए अपने मोबाइल पर। जैसे आप व्हाट्सएप को ओपन करते हैं, इस तरीके से आपका व्हाट्सएप ओपन हो जाएगा। ओपन होने के बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा, इसको आप मैसेज सेंड करना चाहते हैं उसका आप चैट ओपन करिए। ओपन करने के बाद कुछ भी अगर आप सेंड करना चाहते हैं इस तरीके से आप भेज दीजिए। जैसा कि आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पर भेज दिया है। अब आप देखेंगे कि यहाँ पर ये मैसेज चले गए हैं। अगर उसके मोबाइल में इंटरनेट ओपन होगा तो उसके मोबाइल पर भी पहुँच जाएंगे, यानी कि चले जाएंगे। और उसके बाद अगर आप यहाँ से कोई भी मैसेज को डिलीट करना चाहते हैं और आप चाहते हैं कि दोनों लंग से डिलीट हो जाए, यानी कि उसके पास भी वो मैसेज डिलीट हो जाए और हमारे पास भी हमारा मैसेज डिलीट हो जाए, तो आपको इस मैसेज पर क्लिक करना होगा। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे डिलीट का आइकन मिलेगा, इस पर आप क्लिक करिए। यहाँ पर आप देखेंगे दो ऑप्शन मिल जाते हैं, एक मिलता है डिलीट फॉर मी और एक मिलता है delete for everyone. Delete for me का मतलब है कि आपका मैसेज आपकी तरफ से डिलीट हो जाएगा, लेकिन आपने जिसको सेंड किया है उसकी तरफ से आपका डिलीट नहीं होगा। लेकिन अगर आप चाहते हैं कि दोनों तरफ से डिलीट हो जाए तो फिर आपको डिलीट फॉर एवरीवन करना होगा। जैसे आप इसे करेंगे एवरीवन ओके कर देंगे तो आपका जो मैसेज है वो आपकी तरफ से भी डिलीट हो जाएगा और जिसको आपने सेंड किया है जैसे इनके अकाउंट में, तो इनको भी ये मैसेज दिखाई नहीं देगा। तो है ना आसान सेटिंग है वैसे, जो आपको इस वीडियो के अंदर पता चल गई होगी। तो मैं आशा करूंगा ये वीडियो भी पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो आप इसे लाइक कर सकते हैं। चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन कर सकते हैं। अगर आपने हमारे Telegram को ज्वाइन नहीं किया तो यार हमारे Telegram को भी ज्वाइन कर लीजिए। लेकिन किसी वजह से अगर आपका ये सेटिंग काम नहीं करता है आपके व्हाट्सएप पर, तो फिर आपको अपने व्हाट्सएप को अपडेट करना होगा, यानी कि अपने व्हाट्सएप को आप अपडेट कर लेंगे और अपडेट का लिंक आपको यहाँ पर मिल जाएगा। जब आप इस टाइटल पर क्लिक करेंगे तो यहीं पर WhatsApp Update का न्यू वर्जन लिंक मिल जाएगा, उस पर क्लिक करके अपने व्हाट्सएप को अपडेट कर लीजिए। फिर आपका सारा प्रॉब्लम फिक्स हो जाएगा और आपका काम करना स्टार्ट कर देगा। वीडियो पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।